गाड़ी से जुड़ी informative वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल एहतेशाम भाश्मी को जब भी हम लोग कोई भी गाड़ी चलाते हैं तो सबसे पहला question जो हमारे mind में आता है वो ये होता है कि गाड़ी में कौन-कौन से documents रखें और जब भी कभी हमें traffic police वाले अगर रोकते हैं और हमसे documents पूछते हैं तो ऐसे कौनसे documents हैं कि जिनको हमें mandatory ही लेके चला हैं इसके बिना अगर हम गए तो हमारा एक बड़ा चालान भी हो सकता है और legally और safety के purpose से दोनों से ही ये अच्छा नहीं है तो इन documents में सबसे पहला document जो होता है वह हमारा driving license driving license हमारा एक basic document है जिसके बिना हम कोई भी गाड़ी नहीं चला सकते हैं तो driving license जो होता है वो हर एक vehicle class के लिए अलग होता है जैसे कि non-geared vehicle के लिए अलग license बनता है और geared vehicle के लिए अलग बनता है two wheelers का अलग, four wheelers का अलग, commercial vehicles का अलग तो आप जिस तरह की गाड़ी चलाना चाहते हैं आप उस तरह का license बनवाएंगे और अगर आप दो या तीन टाइप के vehicle चलाते हैं तो वो एक ही license में हो include होता है वो सब तो आप उस तरह से license बनवा सकते हैं अब यह license को लेके ही आपको निकलना है जब भी आप कोई भी गाड़ी चलाते हैं अगला जो document है वो हमारी RC है RC मीन्स registration certificate यह RC जो है वो गाड़ी का document है जिस तरह लाइसेंस आपका personal document था इसी तरह गाड़ी का document है जिसमें गाड़ी के details है वो होता है आपका RC तो registration certificate में आपके गाड़ी का color, गाड़ी का maid, गाड़ी का manufacturer, गाड़ी का type, chassis number, registration number यह सब चीजें include होती है जिससे गाड़ी की पूरी details उस एक card में cover हो जाती है और वो दूसरा document हमें अपने साथ हमेशा रखना है जब भी हम गाड़ी चला रहे हैं तीसरा document जो एक और important document है वो है हमारा insurance policy तो जब भी एक गाड़ी हम लेते हैं तो उसका insurance कराना is a mandatory इसके बना गाड़ी road पे आप नहीं ले जा सकते हैं और इसमें third party insurance होना बहुत बहुत जरूरी है इसके बिना आपकी गाड़ी आप पहार निकाल ही नहीं सकते हैं तो insurance होना बहुत important है इसके बाद एक option आता है comprehensive insurance का वो आप ले सकते हैं उससे आपकी गाड़ी भी cover हो जाती है बट ये mandatory नहीं है mandatory is the third party तो third party insurance आपके पास होना ही होना चाहिए तो ये हो गए आपके तीन documents अब अगला जो document है वो है आपका PUC certificate means pollution under control certificate के आपकी जो गाड़ी है वो इतना pollution कर रही है जो की under control है ये certificate हर 6 महीने में invalid हो जाता है आपको इसे renew कराना होता है किसी भी pollution control board के authorized dealer से आप इसे करा सकते है प PEO से या कोई और अगर private भी खोले हुए है बट वो registered है तो आप वहां से भी करा सकते हैं तो PUC हर 6 में आपका invalid हो जाता है आपको validity उसकी बढ़ानी होगी और जो हम नई गाड़ी जब लेते हैं तो उसमें एक साल का PUC होके आता है आप एक साल तक आपको उसे renew कराने की है वो ही recommended है तो पहला है driving license दूसरा है RC तीसरा है आपका motor insurance policy और चौता is PUC certificate अब अगर आपके पास यह चारो documents हैं तो आप अपनी गाड़ी बे फिकर होके पूरे इंडिया में कहीं भी ले जा सकते हैं आप बिलकुल safe है legally आप बिलकुल safe हैं यह information आपको पसंद आई होगी और आपको यह help भी करेगी आगे आप जब भी कभी गाड़ी चलाते हैं